घर में सुख समृद्धि के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि घर के अंदर नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश ना हो। ज्योतिष शास्त्र में इसके लिए लौंग के कुछ आसान से उपाय बताए गए हैं। माना जाता है इन उपायों को करने से घर में धन वैभव और सुख समृद्धि आती है, साथ ही घर की नकारात्मक ऊर्जा भी खत्म होती है। हमारे रसोई घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमारे भोजन में नियमित रूप से इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि ये चीज़ें न सिर्फ सेहत के लिए अच्छी होती हैं, बल्कि इनका ज्योतिष और वास्तुशास्त्र के उपाय में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसी ही एक चीज़ है लौंग। हमारे रसोई में लौंग का इस्तेमाल मसाले के रूप में किया जाता है। हिंदू धर्म में पूजा पाठ और अन्य धार्मिक क्रियाकलापों में भी लौंग का इस्तेमाल होता है। ज्योतिष शास्त्र में लौंग के कुछ ऐसे आसान से उपाय बताए गए हैं जिन्हें करने से व्यक्ति धन और कार्य क्षेत्र से संबंधित परेशानियों से मुक्ति प्राप्त कर सकता है। दिल्ली निवासी ज्योतिष आचार्य पंडित आलोक पांड्या बता रहे हैं लौंग में से किए जाने वाले कुछ सरल उपाय के बारे में। सुख समृद्धि पाने के लिए घर में सुख समृद्धि के लिए शनिवार या रविवार की शाम को पाँच लौंग, तीन कपूर और तीन बड़ी इलायची लेकर इन्हें साथ में जला लें। जब इनमें से अग्नि उठने लगे तो इसे अपने घर के सभी कमरों में घुमाएँ। पूरी तरह जल जाने के बाद इसकी राख को मुख्य द्वार पर फैला दें। चाहे तो आप इस राख को जल में मिलाकर मुख्य द्वार पर छींटे भी मार सकते हैं। मान्यता के अनुसार ऐसा करने से घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। सुबह की पूजा के बाद लौंग डालकर आरती करने से घर का वातावरण शुद्ध हो जाता है और नकारात्मक दूर होती है। शाम के समय लौंग जलाने से आरोग्य को बल मिलता है। घर के किसी सदस्य की तबीयत खराब रहती है और उसमें सुधार नहीं आ रहा है तो शाम के समय लौंग जलाने से फायदा हो सकता है। लौंग की छः से आठ कलियों को जलाकर घर के किसी कोने में रख दे, घर से पॉजिटिव एनर्जी आती है। शिवलिंग पर 40 दिन तक लगातार लौंग चढ़ाने से जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। काम बिगड़ने से बचाने और अटके धन को वापस लाने के लिए पान के पत्तों में लौंग, इलायची, सुपारी लपेटकर भगवान गणेश को अर्पित करना चाहिए। कपूर हमेशा शाम की पूजा के बाद जलाना उत्तम माना जाता है। सुबह घी का दिया जलाना चाहिए। कपूर के साथ लौंग जलाने को संध्या काल को सही समय माना गया है। रात को सोने से पहले चांदी की कटोरी में कपूर के साथ लौंग जलाने से धन संपत्ति की कमी नहीं रहती है। परेशानी से मुक्ति के लिए मंगलवार को हनुमान मंदिर में पाँच लौंग को कपूर के साथ जलाना चाहिए। इस उपाय से परेशानियों से मुक्त के साथ साथ जीवन में सुख और शांति की वृद्धि होगी। कपूर और लौंग को जलाकर उसके धुएँ को पूरे घर में दिखाने से घर से क्लेश दूर हो जाता है। यदि रात को सोने से पहले चांदी की कटोरी में लौंग और कपूर एक साथ जलाया जाए तो ऐसा करने से कभी भी धन की कमी नहीं होती है। वहीं लोगों को अचानक से धन प्राप्त होना शुरू हो जाता है। यदि आप अपने घर में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करना चाहते हैं तो ऐसे में आप रोज़ाना घर में कपूर के साथ लौंग को जलाएं। इसके सदस्यों के बीच में आपसी प्रेम भी बना रहता है। यदि आप किसी परेशानी से घिरे हुए हैं तो ऐसे में आप मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में जाकर पांच लौंग और कपूर जलाएं। ऐसा करने से जल्दी परेशानियों से राहत मिल सकती है। सुख शांति प्राप्ति करने के लिए आप लौंग और कपूर का इस्तेमाल करें। ऐसे में आप पूरे घर में धुएं को दिखाएं। ऐसा करने से क्लेशों से मुक्ति मिल सकती है। यदि आप लोगों को दूर करना चाहते हैं या रोगों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो ऐसे में आप लौंग के साथ कपूर जलाएं। ऐसा करने से कई रोगों से मुक्ति मिल सकती है। इस लेख में दी गई जानकारियाँ मान्यताओं और सूचनाओं पर आधारित है। इंडिया डॉट कॉम इसकी पुष्टि नहीं करता है। अधिक जानकारी के लिए एक्सपर्ट से संपर्क करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।